जिस परिस्थिति से आप आज जूझ रहे हैं, उन दुखों से, बीमारी से, परेशानी से परमेश्वर आपको बाहर निकालेगा, वो आपकी सुधि लेगा और एक ऐसी जगह पर आपको लेकर के जाएगा।
आज बड़ा बदलाव इनके जीवन में हो, इनकी फैमिली में, इनके बच्चों की लाइफ में। प्रभु जो ये विनती, निवेदन, प्रार्थना आपके सम्मुख लेकर आए हैं प्रभु इस सुबह में प्रभु आज
हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। यदि आप प्रार्थना करवाना चाहते हैं तो prayer सेंटर में कॉल करें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे।
प्रेज the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज subah ki prathna में, और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि प्रभु आपकी सुधि लेगा। हो सकता है आप जीवन में इस समय विपरीत समय से होकर गुजर रहे हों, कठिन समय से होकर गुजर रहे हों, परेशानियां, दुख, बीमारियां, समस्याएं जीवन में हों और आप सोच रहे हो कि कब मैं इनसे बाहर निकलूंगा। आज सुबह में परमेश्वर का वचन कहता है कि परमेश्वर आपकी सुधि लेगा और इस परिस्थिति से परमेश्वर आपको बाहर निकालेगा। परमेश्वर आपके हालातों को बदल देगा, आपकी परिस्थितियों को बदल देगा और सब कुछ आपके जीवन में नया कर देगा। आपको आशीषित करेगा, आपको आगे बढ़ाएगा, आपको सफल करेगा, आपकी जरूरतों को पूरा करेगा। जैसे हम लोग देखते हैं उत्पत्ति किताब उसके 50 अध्याय में, जब यूसुफ अपने जीवन के अंतिम दिनों में है, आप जानते हैं कि उससे पहले यूसुफ अपने भाइयों की जरूरतों को पूरा करता है, उनके लिए हर एक चीज को प्रोवाइड करता है, परंतु अब यूसुफ मृत्यु के कगार में है, वो मरने पर है। इसलिए वो अपने भाइयों से, अपने परिवार वालों से, अपने वंशजों से कुछ बातें कहता है और वो इस बात को कहता है, उत्पत्ति किताब उसका 50 अध्याय 24 पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
यूसुफ ने अपने भाइयों से कहा, मैं तो मरने पर हूँ, परंतु परमेश्वर निश्चय तुम्हारी सुधि लेगा और तुम्हें इस देश से निकालकर उस देश को पहुंचा देगा जिसे देने की उसने अब्राहम, इसहाक और याकूब से शपथ खाई थी। आमीन।
दोस्तों, यहां पर यूसुफ अपने परिवार वालों से कहता है कि मैं तो मृत्यु के करीब हूं, मैं तो मरने पर हूं, परंतु मैं तुम्हें इस बात को बता देना चाहता हूं कि परमेश्वर तुम्हें अपने वादे के अनुसार इस देश से बाहर निकालेगा और उस देश में लेकर के जाएगा जहां के लिए परमेश्वर ने अपने सेवकों अब्राहम, इसहाक, याकूब से वादा किया था कि मैं वो देश तुम्हें दूंगा जहां दूध और मधु की धाराएं बहती हैं, जहां भरपूरी है, जहां आशीषें हैं, ऐसा देश मैं तुम्हें दूंगा। और निश्चय परमेश्वर तुम्हें इस मिस्र देश से ले जाएगा, उस देश में लेकर के जाएगा। इसलिए चाहे तुम जीवन के कैसे भी परिस्थिति में क्यों ना हो, मैं यहां से जा रहा हूं, अब चाहे तुम्हारे जीवन में कैसी भी परिस्थिति क्यों ना हो, लेकिन इस वादे को याद रखना, इस वादे को स्मरण करना कि निश्चय परमेश्वर तुम्हारी सुधि लेगा और तुम्हें इस परिस्थिति से बाहर निकालेगा, आशीषों के देश में, आशीषों की जगह में तुम्हें लेकर के जाएगा। दोस्तों, यूसुफ ने अपने परिवार वालों को यह विश्वास दिलाया कि वो परमेश्वर पर निर्भर रहे, कि वे परमेश्वर पर निर्भर रहें, उसके वादे पर निर्भर रहें, उसके वादे को थामे रहें, उसके वादे को पकड़े रखें, क्योंकि परमेश्वर अपने वादे को उनके जीवन में पूरा करेगा। और उसने उन्हें विश्वास दिलाया कि परमेश्वर तुम्हें यहां से बाहर निकालेगा। आज सुबह में मैं आपको विश्वास दिलाना चाहूंगा कि परमेश्वर आपको इस परिस्थिति से बाहर निकालेगा। जिस परिस्थिति में आज आप हैं, जिस परिस्थिति से आप आज जूझ रहे हैं, उन दुखों से, बीमारी से, परेशानी से परमेश्वर आपको बाहर निकालेगा। वो आपकी सुधि लेगा और एक ऐसी जगह पर आपको लेकर के जाएगा जहां आशीषें हैं, जहां बरकत है, जहां सफलता है, जहां भरपूरी है। ऐसी जगह पर परमेश्वर आपको लेके जाएगा। आपकी परिस्थिति को परमेश्वर बदल देगा। ऐसे दिन परमेश्वर आपके जीवन में लेकर के आएगा। आपके बुरे दिन अच्छे दिनों में बदल जाएंगे, आपके दुख के दिन समाप्त हो जाएंगे और खुशियों में बदल जाएंगे। बस आपको क्या करना है, आपको परमेश्वर के वादे पर भरोसा करना है। उसने जो वादा किया है उस पर भरोसा करना है। यूसुफ की तरह, उसके, उसके परिवार वालों की तरह आपको उस वादे पर भरोसा करना है कि निश्चय परमेश्वर मुझे आशीष देगा, निश्चय परमेश्वर मुझे बढ़ाएगा। और आपको इस वचन पर भरोसा करना है और निश्चय परमेश्वर अपने वचन को आपके जीवन में पूरा करेगा। जिस वचन से भी परमेश्वर ने आपसे बातचीत की है, जिस वचन को आपने ग्रहण किया है, जिस वचन के लिए आपने परमेश्वर पर भरोसा किया है, वो वचन निश्चय प्रभु आपके जीवन में पूरा करेगा और आपको इस परिस्थिति से बाहर निकालेगा और आपके जीवन में उन दुखों को दूर करके आपके जीवन को खुशियों से, आशीषों से परमेश्वर भर देगा। इसलिए उसके वादे पर भरोसा रखें, आशा न छोड़ें, निराश न होएं, विश्वास में बने रहें, प्रार्थना करते रहें। निश्चय वो अपने वचन को आपके जीवन में पूरा करेगा। आज सुबह में मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा, आपको आशा दिलाना चाहूंगा कि परमेश्वर आपको बाहर निकालेगा, परमेश्वर आपको इस परिस्थिति से बाहर निकालेगा, आपके हालातों को बदल देगा, आपके आंसुओं को पोंछ डालेगा, आपके दुख के दिन समाप्त हो जाएंगे, आप खुशियों को देखेंगे, आशीषों को देखेंगे, सफलता को देखेंगे, आप भरपूरी को अपने जीवन में देखेंगे, आप उन खुशियों को देखेंगे जिनकी आप कल्पना कर रहे हैं। उन सब चीजों को आप अपने जीवन में देखोगे यदि आप परमेश्वर पर भरोसा रखोगे, यदि आप उसके वचन को पकड़े रखोगे, तो निश्चय वो अपने वचन को आपके जीवन में पूरा करेगा। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
तो परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे, इन वचनों को आपके जीवन में पूरा करेंगे। यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
Praise the Lord. मेरा नाम मीना सोनौनी है। मैं महाराष्ट्र के औरंगाबाद से बोल रही हूँ। मैंने दिसंबर महीने में pk masih और सिस्टर Amrita masih इनके यहाँ prayer सेंटर में कॉल किया था मेरी बेटी की शादी के लिए, क्योंकि उसकी शादी जो थी बहुत ही दिक्कत हो रही थी। फिर मैंने prayer रिक्वेस्ट दी और अमृता सिस्टर pk masih दोनों ने हमारे लिए prayer किया और मेरी बेटी के लिए रिश्ता 26 जनवरी को आया। फिर शादी 21 अगस्त को अभी शादी हो गई उसकी। सब शादी अच्छे से हो गई और शादी के लिए पैसों की भी बहुत ही ज़रूरत थी। prayer रिक्वेस्ट भेजने के बाद मेरे सब प्रॉब्लम्स दूर हो गए। इसके लिए मैं यीशु मसीह का बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ और सिस्टर Amrita masih और pk masih ब्रदर इनका भी मैं दिल से धन्यवाद देती हूँ और उनकी मिनिस्ट्री को यीशु मसीह ऐसे ही आगे बढ़ाए, उनके परिवार को बहुत बहुत आशीषित करे। यही मेरी ईश्वर से, मेरे यीशु से प्रार्थना है। Praise the Lord.
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर सुबह के लिए, और मैं आशा करती हूँ कि आपने प्रभु के वचन को बड़े ही ध्यान से सुना और आप समझ गए हैं कि जब परमेश्वर के किए हुए वायदों पर हम विश्वास करते हैं तो निश्चय परमेश्वर अद्भुत आश्चर्य कर्म हम सबके जीवनों में करते हैं। सो आइए मिलकर हम प्रार्थना करें। धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान हमारे पिता, हमसे प्यार करने वाले प्रभु, हम आपका धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद करते हैं कि आप हम सबकी प्रार्थना को हमेशा सुनते हैं और उसका उत्तर देते हैं। धन्यवाद करते प्यारे प्रभु कि आपने हमें अपना बेटा और बेटी बनाया और यह सौभाग्य प्रभु तूने हमें दिया कि तू हमारे लिए स्वर्ग छोड़कर पृथ्वी पर आया प्रभु, और तूने प्रभु हम सब के गुनाहों को अपने ऊपर लेकर हमें आजाद किया, हमें आशीषित किया प्रभु, हम सबको अपना बना लिया प्रभु। हम तेरा धन्यवाद करते प्यारे प्रभु। और आज जितने लोग इस बात पर विश्वास करते खुदावंद, वो उस आशीष को, उन ब्लेसिंग्स को, उस प्रिविलेज को प्रभु अपने जीवन में रिसीव कर सके प्यारे परमेश्वर। और सच में मेरे खुदा आज के दिन में प्रभु तेरे आश्चर्य कर्म, तेरे बड़े-बड़े काम, तेरी भलाइयां, तेरी दया, तेरा अनुग्रह प्रभु तेरे लोग आज के दिन में और प्रभु हर समय प्रभु वो देखने पाए परमेश्वर पिता। रात भर संभालने के लिए प्यारे अब्बा मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। और ये नया दिन आपने जो दिया है, इस नए दिन में जब हम जीवित हैं तो हम आपके कामों को करें, उन प्लान्स को हम, अ, फुलफिल कर सके प्रभु जो प्लान्स आपकी ओर से हमारे लिए बने हैं परमेश्वर। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु, आप जानते हैं हमारा भूत, भविष्य और वर्तमान, और आप सब बातों को जानते हैं प्रभु, क्या हमारे लिए राइट है क्या रॉन्ग है, वो सब बातें आप जानते हैं। और मैं चाहती हूँ प्रभु कि आपकी विल प्रभु, आपकी इच्छा प्रभु आपके बेटे बेटियों के जीवन में पूरी हो पिता। उनके डिसीजंस परमेश्वर प्रभु वो आप में होकर, आपके होली स्पिरिट की अगुवाई में होकर ये अपने जीवन के डिसीजंस को ले सके परमेश्वर पिता। आज के दिन में ज्ञान बुद्धि समझ आप इन्हें दे, होली स्पिरिट का आप इन्हें गाइडेंस दे। पवित्र आत्मा मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु कि आपने हमें अलौकिक पवित्र आत्मा, वो सहायक, वो मित्र हमें दिया है प्रभु, जिसकी मदद सहायता के द्वारा प्रभु हम आगे बढ़ते हैं इस मसीह सफर में प्रभु, जो हमें पवित्रताई की ओर बढ़ाता है, जो हमें अंश अंश करके बदलता है, उस अलौकिक पवित्र आत्मा का हम धन्यवाद करते हैं पिता। आज बड़ा बदलाव इनके जीवन में हो, इनकी फैमिली में, इनके बच्चों की लाइफ में प्रभु, जो ये विनती निवेदन प्रार्थना आपके सम्मुख लेकर आए हैं प्रभु इस सुबह में प्रभु, आज हर एक के प्रार्थना का उत्तर दीजिए परमेश्वर। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता। विशेष रूप से प्रार्थना है प्रभु इस समय मेरे खुदावंद, जो वचन प्रभु आपके लोगों ने सुना प्रभु, इस वचन को ये अपने जीवन में रिसीव कर सके पिता। सच में प्रभु ये निश्चय इन्हें होने पाए पिता, ये विश्वास इन्हें होने पाए प्रभु कि जो वायदे प्रभु तूने किए हैं, जो प्रभु प्रॉमिसेस प्रभु आपने किए हैं, उन प्रॉमिस को प्रभु आप पूरा करते हैं। जो प्रॉमिस आपने अब्राहम से किया, इसहाक से किया और याकूब से किया प्रभु, उस प्रॉमिस को आपने पूरा किया प्यारे परमेश्वर। वही वायदे प्रभु तूने हम सबसे भी किए हैं प्रभु, अपने बेटे बेटियों से किए हैं प्रभु। और मैं चाहती हूँ प्रभु वो वायदों को प्रभु तेरे लोग थाम ले, उन वायदों को ये पकड़ ले मेरे प्रभु, और ताकि उन वायदों पर विश्वास करके प्रभु उन वायदों को अपने जीवन में ये होते हुए देखने वाले हो सके पिता। जिस प्रकार प्रभु यूसुफ ने अपने भाइयों से इस बात को कहा कि निश्चय परमेश्वर तुम्हें इस देश से निकालकर वहां लेकर जाएगा जिसे देने का वायदा उसने अब्राहम, याकूब और इसहाक से किया है। हाँ परमेश्वर पिता, मैं दुआ करती हूँ प्यारे प्रभु, वचनों के द्वारा जो आप इनसे बातचीत कर रहे हैं, जो वायदे आप इनसे कर रहे हैं प्रभु, वो वायदे इनके जीवनों में, इनके परिवार में, इनके बच्चों के लाइफ में आप पूरा करें परमेश्वर पिता। जिस प्रकार तूने ये वायदा किया प्रभु कि तू कभी नहीं छोड़ेगा और कभी नहीं त्यागेगा प्रभु, आज जितने लोग अकेले हैं, जिनका कोई भी सहारा नहीं प्रभु जी, जो अनाथ है प्रभु जी, जिनका हाथ थामने वाला कोई नहीं प्रभु, तेरा वचन उनसे कहता है मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा, कभी नहीं त्यागूंगा। हाँ प्रभु, तेरा वचन कहता है जन्म देने वाली माँ छोड़ सकती है परंतु तू कभी नहीं छोड़ेगा प्रभु। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता परमेश्वर इस वायदे के लिए प्रभु जी। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु, जिनके घर में बहुत ज्यादा सताव है, कलेश है, लड़ाई झगड़ा है, मारपीट है, एक दूसरे के प्रति कड़वाहट है प्रभु, कलेश है पिता, तेरा वचन कहता है कि मैं तुम्हें अपनी असीम शांति से भरूंगा। मेरे पिता होने दीजिए प्रभु आपकी शांति इनके परिवारों में, इनके जीवनों में आए पिता, ताकि वो परिवार जो कलेशों में है, लड़ाई झगड़ों में है, एक दूसरे के विरोध में है, वो शांति पाकर प्रभु मेल मिलाप में आ जाए परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ यदि इनके बच्चे प्रभु एडिक्शन में है, गलत संगति में है, बुरे जगहों में है पिता, मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु उन बच्चों पर प्रभु तेरा अनुग्रह हो। और प्रभु तेरा वचन कहता है तुम्हारा वंश पृथ्वी पर पराक्रमी होगा और सीधे लोगों की संतान आशीष पाएगी। प्रभु ये वायदा तूने किया है, ये वायदा उनके जीवन में पूरा होने पाए। तेरा वचन कहता है कि तुम्हारे लड़के यहोवा के सिखलाए हुए होंगे और उनके अंदर बड़ी शांति होगी। यस my Lord, इस वचन को उनके बच्चों के जीवन में पूरा करे पिता, जो अपने बच्चों के लिए परेशान है खुदा। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु, आपका वचन कहता है परमेश्वर प्रभु कि मैं तेरा छुटकारा करूंगा। हाँ परमेश्वर प्रभु, आप इन्हें बंधनों से, दुष्ट आत्माओं से छुटकारा दे मेरे प्रभु। इसी समय दुष्ट आत्माएं इनके परिवारों से निकलकर चली जाएं, हर एक उस भाई बहन के जीवन से निकलकर चली जाएं जो इस समय दुष्ट आत्माओं से ग्रसित हैं। मैं कहती हूँ यीशु मसीह के नाम से दुष्ट आत्मा छोड़कर चले जाओ इनके जीवन से, इनके फैमिली से। यीशु नासरी के नाम से तुम्हें हम बांध कर नष्ट करते हैं in the name of Jesus. Thank you Father Lord. मैं प्रार्थना करती हूँ पिता, इस समय जितने लोग बीमार हैं पिता, कैंसर में है प्रभु, हार्ट पेशेंट्स हैं प्रभु, किडनी में प्रॉब्लम है प्रभु, इनके लंग्स में प्रॉब्लम है, पेनक्रियाज में, स्टमक में प्रॉब्लम है पिता परमेश्वर, हड्डियों में समस्या है, रीढ़ की हड्डी में समस्या है, कान की हड्डी में समस्या है, अ, गर्दन में समस्या है, यीशु नासरी के नाम से इसी समय ये सारी बीमारियों के ऊपर अधिकार करते खुदा और नष्ट होने की आज्ञा देते। अ, तेरा वचन कहता है कि मैं तेरे रोगों को दूर करूंगा। इसी समय इनके शरीर के सारे रोगों को दूर करते यीशु नासरी के नाम से। प्रभु तेरे कोड़े खाने से तेरे लोग चंगे हो गए मेरे परमेश्वर। धन्यवाद करते पिता। मेरे प्रभु जो डो-, डेंगू की बीमारी से ग्रसित हैं, डेंगू की बीमारी नष्ट हो यीशु मसीह के नाम से। लोग छुटकारा पाए इसी समय। प्लेटलेट्स इंक्रीज हो जाए यीशु के नाम से। ब्लड की कमी दूर हो यीशु मसीह के नाम से। हर प्रकार की वीकनेस दूर हो यीशु मसीह के नाम से। हर प्रकार का कमर का दर्द यीशु के नाम से दूर होने पाए। मेरे प्रभु मैं दुआ करती हूँ प्यारे परमेश्वर पिता, जो माता पिता प्रभु अपने बच्चों के लिए बहुत ज्यादा चिंतित है पिता परमेश्वर, जो मेंटली वीक हैं, यीशु नासरी के नाम से वो बच्चे मेंटली हील होने पाए in the name of Jesus. वो बिल्कुल नॉर्मल होने पाए यीशु नासरी के नाम से। खुदा मैं प्रार्थना करती हूँ यदि इनके परिवार में कोई भी मेंटली डिस्टर्ब है पिता, यीशु नासरी के नाम से उस मेंटली डिसऑर्डर को, मेंटली प्रॉब्लम को हम यीशु के नाम से दूर करते हैं और कहते हैं वो नॉर्मल हो यीशु नासरी के नाम से। प्रभु जिनके अंदरूनी अंग कार्य नहीं कर रहे पिता, यीशु के नाम से इंटरनल ऑर्गन्स रिन्यू हो जाए यीशु नासरी के नाम से। Thank you Father Lord. प्रभु मैं प्रार्थना करती हूँ विशेष रूप से प्रभु जी, आज की सुबह में तेरे लोग जिस काम पर हाथ लगाएं वो यीशु नासरी के नाम से सफल होने पाए। जिसके लिए मेहनत कर रहे वो मेहनत का प्रतिफल इनको मिलने पाए। जो कार्य प्रभु ये करते हैं उस पर बरकत हो पिता परमेश्वर। जहां कहीं ये जाएं वहां पर ये लोगों के लिए आशीष का कारण होने पाए पिता। धन्यवाद करते प्रभु, तेरा वचन कहता है कि तू बाहर जाते समय, घर आते समय आशीषित है। हाँ प्रभु, ये लोग आशीषित हैं मेरे खुदावंद। और प्रभु जो वायदे प्रभु तूने इनसे किए हैं वो इनके जीवन में पूरा हो पिता। ये हर एक वायदे को थामने पाए प्रभु, और हर दिन उन वायदों की घोषणा करने पाए पिता कि तू उन्हें छुटकारा देगा प्रभु, तू इनके लिए उपाय करेगा, तू उन्हें कर्जे से बाहर निकालेगा। हाँ प्रभु, इन वायदों को स्मरण करके प्रभु ये उन सारी बातों से बाहर निकलने पाए जिनसे प्रभु आज ये प्रभु बहुत ज्यादा जूझ रहे हैं पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ, आपने हर प्रकार के कर्जे से अपने लोगों को आजाद कर दिया है। फाइनेंशियली स्ट्रेस यीशु नासरी के नाम से चला जाए, हर प्रकार की घटी कमी, आर्थिक तंगियां दूर हो यीशु मसीह के नाम से। आप अपने स्वर्गीय भंडार से प्रभु महिमा में धन से इनके लिए सब कुछ पूरा करें। आपके लोग प्रॉस्पर हो पिता, आपके लोग समृद्ध हो पिता, आपके लोग जय में जीने पाए पिता परमेश्वर, और आपकी महिमा करने पाए। Thank you Lord. आज के दिन को इन भाई बहनों को तेरे हाथों में देते, इनके कामों को तेरे हाथों में देते पिता। हर एक के जीवन में आपके पवित्र आत्मा की गाइडेंस को चाहते पिता, छोटे से लेकर बड़े तक हर एक को होली स्पिरिट आप गाइड करें। प्रार्थना है दुआ में, वचन में प्रभु तेरे लोग बढ़ते जाएं पिता परमेश्वर। और प्रार्थना है प्रभु जितने भाई बहन निरंतर अपने प्रार्थना विनतियों को भेज रहे हैं बड़ी आशा उम्मीद के साथ में पिता कि उन्हें विश्वास है कि यीशु आप उनके लिए कार्य करेंगे। खुदावंद उनका विश्वास और इंक्रीज हो और प्रभु उनके जीवन में कार्य हो, और ताकि औरों के लिए भी वो आशीष का कारण ठहरे। प्रभु जितने भाई बहन सेवा कार्यों में हमारे साथ शामिल हो रहे हैं, ऐसे लोगों को प्रभु वो उत्साहित करते पिता जो आज हारा हुआ जीवन जी रहे हैं। प्रभु तेरे लोगों को आशीष दे, क्योंकि वो तेरे राज्य को इस पृथ्वी पर फैला रहे हैं। खुदा आपसे प्रार्थना है परमेश्वर कि प्रभु अपने लोगों पर दया करे परमेश्वर पिता, दया करे, अनुग्रह करे पिता। विशेषकर प्रार्थना है जितने भाई बहनों ने बोया है आपके राज्य में पिता, हर्ष आनंद के साथ में जो बोया है उसकी कटनी बड़े ही आनंद के साथ में वो काटे प्रभु। आपके लोगों को किसी भी प्रकार की घटी कमी ना होने पाए, भरपूरी और बहुतायत उनके जीवन में हो पिता। तेरे लोग कभी भी किसी के आगे हाथ फैलाने वाले ना हो पिता, वरन ऐसा समृद्ध, ऐसा प्रॉस्पर आप उन्हें करें प्रभु कि वो दूसरों की मदद करने वाले बन सके पिता। धन्यवाद करते प्यारे प्रभु, इनके फाइनेंस के सोर्सेस को खोल दीजिए परमेश्वर। धन्यवाद करते पिता आज के दिन को इन भाई बहनों को प्रभु, इनके परिवार के हर एक जन को पिता परमेश्वर आपके सुरक्षा दायरे में रखते, आपके स्वर्गदूतों के पहरे में रखते खुदा, कि आने जाने में आप इन्हें सुरक्षा प्रदान करें। इनके बच्चों को, इनकी बेटियों को परमेश्वर हर प्रकार की गलत दृष्टि से प्रभु आप बचाएं परमेश्वर। धन्यवाद करते प्रभु, सब कुछ तेरे हाथों में देते हैं, प्रार्थना यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।